है अगा है है वही बता दे कि वही चात्र से क्वेस्च का मांग भूल सकते हैं जो की इनको इससे कोई मतलब नहीं है लेकिन दोस्तों जो च्छात्र काफी मेहनत और काफी संघर्ष करके यहां तक पहुचे और उसका कुछ नम्मर से दोस्तों जो है रखसर नहीं वो पाया इसमें आनि काउंसलिंग में वो सौट लिस्टेट में नहीं आ पाये तो दोस्तों वो च्छात्र कभी नहीं भूल सकते हैं सेकेंड लिस के लिए छात्र काफी संघर्ष कर रहे हैं लगातार इसमुद्दे को उठा रहे हैं और दोस्तों मैं भी यही कहना चाहँगा कि जितने भी यूट्यूवर हैं इसके बारे में ज्यादा ज्यादा वीडियो बनाया है सेकेंड लिस्ट के लिए क्योंकि आयोग को सेकेंड लि दोस्तों आपको आता है कि आयोग भी ऐस सेकेंड लिस्ट जारी करेंगी लेकिन मेरिट आने के बाद आको पता है दोस्तों कि बारह approach 12hr चात्रों का मेरिट आना है आँ उसका जैसे लिए सालिजूवर जरी कानि ऑस रहे предлож हम आपको बता दे कि आपके पास एक समय और मिला है जिसका भी जो है एंटी पीसी में रिजल्ट हुआ है अभी फिलाल दोस्तों ये सारे चीजों को भूल करके जो है आपको क्या करना है कि इसमें लग जाना है और इस CBT2 एकजाम में आपको लग जाना चाहे आपने किसी भी लेवल में क्वालिफाइंंं क्या है लेवल 5 लेवल 6 ज्यादा तर छात रह्म आपको बूल जाना है और फिलाल जितने वी यूट्यूबर है वो जो है second list का मांग ठाएंगे जबा तर जब आपको पता दोस्तों कि rank list भी जो है cut up rank list का भी जो है बात चल रही है आयोग जो है rank list जारी करेगी क्योंकि छात्र जो है नहीं मान रहे हैं तो दोस्तों आपको पता हैं कि आयोग को जारी करना पड़ेगा अलाकि इसका मुद्दा जो है बार वार हम लों यूट्यूबर के दवारा उठाया जा रहा है फिलाल आपको अभी जो है एंटीपेसी सीवी टीटू में लग जाना है दोस्तों जैसे मेरित आएगा छात्र जो है सेकंड लिस्ट के लिए तयार हो जाएंगे इस वीडियो में इतना है वीडियो पसना आता है एक लाइक कीजिए चनल पर नायोंगे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा